नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study DK में। दोस्तों आज हम आपके लिए विज्ञान विषय के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं, जो कि मध्य प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग दो और अन्य टी टी टेट एग्जाम जिनमें आपका विषय विज्ञान विषय रहता है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और कोई सी भी ऐसी Competition exam जिसके अंदर विज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं तो उसके लिए भी ये आपके लिए महत्वपूर्ण विज्ञान के तीस प्रश्न हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है, एक प्रारूपी पादप कोशिका में केंद्रक की स्थिति होती है। चार विकल्प दिए हैं, केंद्रकीय होती है, परिधि होती है, आधारी होती है, कहीं पर भी होती है। तो देखिए बात यहाँ पर पादप कोशिका की हो रही है और पादप कोशिका के अंदर केंद्रक की जो स्थिति होती है वो कुछ परिधि स्थिति में होती है, मतलब उसकी परिधि के आसपास होती है। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सेकेंड, परिधि स्थिति ये रहती है, क्योंकि इसके अतिरिक्त पादप कोशिका के अंदर लवक और कोशिका भित्ति भी इसमें पाई जाती है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, निम्न में से किस कोशिकांग को कोशिका का शक्ति ग्रह कहा जाता है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत सिंपल प्रश्न भी है। तो यहाँ हमारा उत्तर रहेगा ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा, सीधे उत्तर को ठीक कर देते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है ये कोशिका का पावर हाउस या शक्ति ग्रह इसको कहा जाता है। और देखिए इससे संबंधित एक प्रश्न और भी आता है कि माइटोकॉन्ड्रिया की खोज कब और किसने की थी? तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज जो की थी वो अल्टमैन ने की थी और ये की थी अठारह सौ छियासी में। तो ये हमारा एक और प्रश्न से संबंधित यहाँ पर बन जाता है। चलिए अगला है, समसूत्री विभाजन की सबसे लंबी प्रावस्था होती है। तो कौन सी प्रावस्था होती है? प्रोफेज होती है, मेटाफेज होती है, एनाफेज होती है, टीलोफेज होती है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं समसूत्री विभाजन की। तो समसूत्री विभाजन जो होता है इसकी पांच प्रावस्थाएं होती है। पांच प्रावस्थाओं में से यहाँ पर जो चार प्रावस्थाएं हैं वो यहाँ पर दे रखी है, जिसमें यहाँ पर एक प्रावस्था नहीं दे रखी है तो वो नहीं दे रखी है इंटरफेज। ठीक है, यहाँ पर इंटरफेज नहीं दे रखा है तो इंटरफेज होता है फर्स्ट, फिर होता है प्रोफेज, मेटाफेज और एनाफेज और टीलोफेज। ये बाकी चार अवस्थाएं दे रखी है। अब इनमें सबसे लंबी प्रावस्था कौन सी होती है? तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर जो रहेगा वो रहेगा प्रोफेज, क्योंकि जो प्रोफेज अवस्था होती है ये पांच उप अवस्थाओं में आगे भी बढ़ती है। तो प्रोफेज की पांच कौन सी उप अवस्था होती है ये भी आपका प्रश्न बन सकता है, जैसे किसी एग्जाम के अंदर कि प्रोफेज की कितनी अवस्थाएं या उप अवस्थाएं होती है। तो प्रोफेज जो होती है इसकी पांच उप अवस्थाएं होती हैं। फर्स्ट होती है लेप्टोटीन, सेकंड होती है जाइगोटीन, थर्ड होती है पैक्टिन और फोर्थ होती है डिप्लोटीन और फिफ्थ होती है डाइकाइनेसिस जो होती है। तो इस प्रकार से इसकी पांच उप अवस्थाओं में ये बढ़ जाती है, इसी वजह से ये सबसे लंबी अवस्था मानी जाती है समसूत्री विभाजन की। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, वायरस जनित रोग है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और हर एग्जाम में कोई सी भी एग्जाम होती है जिसमें साइंस क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इसमें वायरस और बैक्टीरिया जनित रोगों के बारे में जरूर प्रश्न आता है। तो देखिए वायरस का मतलब होता है विषाणु, और विषाणु जनित रोग यहाँ पर कौन सा है? तो यहाँ पर सबसे फर्स्ट में पोलियो, प्लेग, कोलेरा, टाइफाइड। तो सबसे फर्स्ट वाला जो विकल्प हमारा है पोलियो, ये एक विषाणु जनित रोग है, जबकि कॉलेरा, प्लेग, टाइफाइड ये तीनों जो हैं ये बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु जनित रोग हैं। तो यहाँ पर हमें एक ही प्रश्न से दो प्रश्न यहाँ पर देखने को मिल गए कि यहाँ पर विषाणु जनित रोग तो पोलियो हो गया, और जीवाणु जनित रोग के बारे में आते हैं कभी प्रश्न तो आप प्लेग, कोलेरा, टाइफाइड आदि को ध्यान रख सकते हैं, ये जीवाणु जनित रोग होते हैं। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, भोजन में निम्न में से किसकी कमी से रतौंधी रोग होता है? तो काफ़ी सरल सा प्रश्न है, विटामिन ए की कमी से जो होता है रतौंधी रोग हो जाता है, और विटामिन ए जो होता है इसका रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। चलिए इसी प्रकार से यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा एक प्रश्न यहाँ पर और मेरे दिमाग में आ रहा है तो मैं वो भी चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर प्रोटीन दिया है, वसा दिया है और विटामिन सी दिया है। तो देखिए विटामिन सी से संबंधित रोग भी आ जाता है, तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक एक रोग हुआ करता है। स्कर्वी, पायरिया आदि जो होते हैं ये रोग होते हैं। इसी प्रकार से प्रोटीन जो होता है तो प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो प्रोटीन की कमी से होता है एक मरास्म और क्वाशियोरकर रोग भी ये इसकी कमी से होता है। तो ये दो प्रश्न और मेरे दिमाग में हमारे आए थे, इसलिए मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। एड्स की बीमारी से प्रभावित होने वाला तंत्र है, तो एड्स की बीमारी से कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? तो फर्स्ट है पाचन तंत्र, सेकंड श्वसन तंत्र, थर्ड है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, फोर्थ है प्रतिरक्षा तंत्र। तो यहाँ पर हमारा उत्तर जो रहेगा एड्स की बीमारी से प्रभावित होने वाला तंत्र जो होता है वो होता है प्रतिरक्षा तंत्र, क्योंकि प्रतिरक्षा तंत्र जो होता है वो कमज़ोर हो जाता है और फिर रोगी को कई प्रकार के रोग और भी दूसरे हो जाते हैं जिससे वो ठीक नहीं हो पाता है और अंततः उसकी मृत्यु हो जाती है। अब यहाँ पर एक प्रश्न और आता है, जैसे एड्स हम लिखते हैं तो ए I D S जो होता है, एड्स का पूरा नाम कभी-कभी ये भी प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो इसका पूरा नाम होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम होता है। और इसकी वायरस का नाम पूछ लिया जाता है तो वायरस जो होता है एच आई वी होता है, जिसे हम human immuno human immuno virus कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक क्रिया के सदैव विपरीत एवं एक समान प्रतिक्रिया होती है, इस कथन को कहते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न, आपने कई बार पढ़ा है। तो फर्स्ट विकल्प यहाँ पर है न्यूटन का प्रथम नियम, सेकंड है न्यूटन का द्वितीय नियम, थर्ड है न्यूटन का तृतीय नियम, फोर्थ इनमें से कोई नहीं। तो ये हमारा प्रश्न का उत्तर यहाँ पर है ऑप्शन थर्ड के अंदर न्यूटन का ये तृतीय नियम होता है और इस नियम के अनुसार प्रतिक्रिया के सदैव विपरीत एवं एक समान प्रतिक्रिया होती है, इसी को हम न्यूटन का थर्ड लॉ कहते हैं। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, कार्य करने की दर कहलाती है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, कार्य करने की दर क्या कहलाती है? तो कार्य करने की दर को हम कहते हैं शक्ति। तो ऑप्शन थर्ड जो रहेगा हमारा यहाँ पर शक्ति सही उत्तर है। और फिर यहाँ पर एक और प्रश्न निकालते हैं, शक्ति का मात्रक क्या होता है? तो शक्ति का ऐसा ही मात्रक होता है वाट। चलिए, वाट जो होता है शक्ति का मात्रक होता है। फिर यहाँ पर एक और प्रश्न आ जाता है कि एक अश्व शक्ति बराबर कितने वाट होते हैं? ये भी एक प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है। एक अश्व शक्ति बराबर कितने वाट होते हैं? तो एक अश्व शक्ति बराबर होते हैं सात सौ छियालीस वाट। ये भी आप इससे रिलेटेड ध्यान रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है। प्रश्न थोड़ा सा आपको पहले बता देता हूँ, कंफ्यूज करेगा, परंतु आपकी कंफ्यूजन यहाँ पर दूर हो जाएगी। देखिए, ऊष्मा संचरण की कौन सी विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है? अब देखिए यहाँ पर पूछ रहे हैं कि कौन सी विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो पहले तो आप ये समझ लीजिए कि ऊष्मा संचरण की कितनी विधियाँ होती है। तो देखिए, ऊष्मा संचरण की तीन विधियाँ होती है, विकिरण होती है, संवहन होती है और चालन होती है। ये तीन विधियाँ ऊष्मा संचरण की होती है। अब यहाँ पर जो चौथा विकल्प है विसरण, ये ऊष्मा संचरण की विधि में नहीं आता है, तो ये तो हमारा विकल्प यहाँ से हट ही चुका है। यूँ समझिए कि लिखा है पर उत्तर का इससे कोई लेने देना नहीं है, नहीं तो आप नहीं होती में विसरण कर दें, क्योंकि ये तो ऊष्मा संचरण की विधि नहीं है, तो इसलिए हमें इस पर तो ध्यान देना ही नहीं है विसरण के ऊपर, क्योंकि ये तो लिखा हुआ है सिर्फ यहाँ पर आपको कंफ्यूज करने के लिए। अब हमारे सामने तीन विधियाँ यहाँ पर रह जाती है, विकिरण, संवहन और चालन। तो इन तीनों में से हमें उसको देखना है कि वो कौन सी विधि है जिसमें विकिरण, संवहन या चालन में से जिसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर रहेगा वो उत्तर रहेगा ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा विकिरण। इसमें ऊष्मा संचरण में इस विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि विकिरण जो होती है वो जैसे सूर्य का प्रकाश है, तो ये एक विकिरण के माध्यम से हो रहा है, जैसे रेडिएशन भी हम कह सकते हैं, जिसमें सीधा सीधा ऊष्मा जो होती है वो प्राप्त होती है एक से दूसरे को। तो इसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, बिना माध्यम के भी ये इसके संचरण ऊष्मा का इसके अंदर होता रहता है। और संवहन और चालन जो होते हैं इनमें माध्यम होता है। तो फर्स्ट यहाँ हमारा जो रहेगा ये उत्तर रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दाब वृद्धि के साथ साथ पानी का क्वथनांक, फर्स्ट है बढ़ता है, घटता है, अपरिवर्तित रहता है, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर रहेगा ये रहेगा दाब वृद्धि के साथ साथ पानी का क्वथनांक भी बढ़ जाता है, क्योंकि किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले दाब को ही, बल को ही हम दाब कहते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा बढ़ता है। चलिए अगला है, ऊर्ध्वपातन का गुण पाया जाता है तो किसमें पाया जाता है? तो फर्स्ट है sodium chloride, calcium chloride, third है अमोनियम क्लोराइड, फोर्थ है मैग्नीशियम क्लोराइड। तो यहाँ हमारा उत्तर रहेगा अमोनियम क्लोराइड जो रहेगा, इसमें ये ऊर्ध्वपातन का गुण पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
एक किलोग्राम पानी का एक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा होती है। तो देखिए एक किलोग्राम पानी है और उसके लिए एक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा होती है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि कोई पदार्थ जो होता है यदि उसका ताप हम एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाते हैं तो एक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है उसे हम उसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता या उसकी विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, और ये सब पदार्थों के लिए अलग-अलग होती है। तो यहाँ पर बात पानी की हो रही है तो पानी एक किलोग्राम है, तो आप इसको ऐसे ध्यान रखिए कि यदि पानी एक ग्राम है तो एक ग्राम पानी की हम एक डिग्री सेंटीग्रेड ऊष्मा बढ़ा रहे हैं तो हमें एक कैलोरी ऊर्जा चाहिए। तो हम यहाँ पर कितना पानी ले रहे हैं, एक किलोग्राम, जिसके अंदर एक हज़ार ग्राम हो जाते हैं। तो एक हज़ार ग्राम के लिए हमें आवश्यक होगी एक हज़ार कैलोरी। तो यहाँ पर हमारा उत्तर जो रहेगा वो हो जाएगा एक हज़ार कैलोरी। तो ऑप्शन फोर्थ जो है ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर रहेगा, क्योंकि एक कैलोरी ऊष्मा का वह परिमाण होता है जो एक ग्राम शुद्ध जल का तापमान एक डिग्री बढ़ा देता है। तो एक हज़ार ग्राम के लिए एक हज़ार कैलोरी। चलिए अगला है, एक उत्तल गोली दर्पण में प्रतिबिंब बनता है। तो एक उत्तल गोली दर्पण में प्रतिबिंब बनता है तो इसमें प्रतिबिंब बनता है ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा हमारा आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। तो एक गोली उत्तल दर्पण में आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। और इसको यदि आप भूल जाते हैं तो आप हमेशा अपने वाहनों के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखें कि मोटर गाड़ियाँ जो होती है, चाहे वो बाइक हो, बस हो, कार हो, सभी में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है और उसमें हम साइड ग्लास के रूप में, साइड मिरर के रूप में इसका यूज़ करते हैं। जैसे पीछे आने वाले वाहनों को हम उसमें देखते हैं तो पीछे आने वाले वाहनों में उसमें छोटे दिखते हैं परंतु सीधे दिखते हैं। तो वो एक आभासी और सीधा प्रतिबिंब होता है गोली उत्तल दर्पण का। चलिए आगे है, एक आपतित प्रकाश किरण के लिए यदि दर्पण को थीटा कोण से घुमा दिया जाता है तो परावर्तित किरण का घुमाव कोण कितना होगा? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो यहाँ पर हमारा उत्तर रहेगा टू थीटा कोण से ये घुमाव हो जाता है परावर्तित किरण का। चलिए अगला प्रश्न है, दूरदृष्टि दोष के मरीज को चश्मा दिया जाता है तो दूरदृष्टि दोष के मरीज को चश्मा कौन से लेंस का दिया जाता है? शून्य क्षमता का लेंस, मिश्रित लेंस का, उत्तल लेंस का, अवतल लेंस का। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और कई बार पूछा जाता है और इसमें कई बार कन्फ्यूजन भी आपको बनी रहती होगी। तो देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं कि ऑप्शन थर्ड जो है उत्तल लेंस। उत्तल लेंस जो होता है दूरदृष्टि दोष के मरीज को उत्तल लेंस का चश्मा दिया जाता है, क्योंकि इस दूरदृष्टि दोष से ग्रसित व्यक्ति को दूर की वस्तु तो दिखलाई पड़ती है परंतु निकट की नहीं दिखलाई पड़ती। दोष नाम के विपरीत होते हैं, दूर का दूरदृष्टि दोष जरूर नाम है परंतु दूर का ही उसको यहाँ पर दिखलाई देता है, निकट का उसको नहीं दिखाई देता, इसलिए उसको उत्तल लेंस का चश्मा लगाया जाएगा। चलिए अगला है, अल्ट्रासाउंड की आवृत्ति कितनी होती है?
ये प्रश्न कई एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो अल्ट्रासाउंड की आवृत्ति जो होती है वो होती है बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक। देखिए यहाँ पर जो एरो लगा हुआ है तो इसके इधर आप अल्ट्रासाउंड लिखा हुआ समझें, और अल्ट्रासाउंड की आवृत्ति जो होती है वो बीस हज़ार से अधिक हुआ करती है। तो ऑप्शन फोर्थ जो है ये यहाँ पर सही उत्तर है। और इस ध्वनि को हम हमारा हमारे कान नहीं सुन सकते हैं, ये भी आप ध्यान रखें। इसे पराश्रव्य ध्वनि भी कहा जाता है। चलिए अगला है, ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है। तो ध्वनि का तारत्व किस पर निर्भर करता है? तो ध्वनि का तारत्व जो होता है ये निर्भर करता है इसकी फ्रीक्वेंसी पर, जिसे हम उसकी आवृत्ति भी कहते हैं। ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर है, आवृत्ति के ऊपर। अब देखिए बात करते हैं कि जो ध्वनि का तारत्व आवृत्ति पर निर्भर करता है। अब तारत्व क्या चीज़ होती है? तो तारत्व ध्वनि का ऐसा लक्षण होता है जिससे ध्वनि को मोटी या हम पतली कह सकते हैं। मतलब ऐसा गुण है जिससे हम ध्वनि को मोटी या पतली कहते हैं। देखिए ध्वनि को मोटी या पतली कहना, तो ध्वनि की आवृत्ति जितनी अधिक होगी उसका तारत्व उतना अधिक होगा, और तारत्व जितना अधिक होगा तो ध्वनि उतनी ही पतली होगी। और जिस ध्वनि की आवृत्ति कम उसका तारत्व कम, अर्थात ध्वनि उतनी मोटी। तो जहाँ तारत्व और ध्वनि की मोटी एक दूसरे के अपोजिट चल रहे हैं, तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखें। अगला हमारा प्रश्न है, किसी दिए गए क्षेत्र से गुजरने वाले चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या को कहते हैं। तो चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या को हम कहते हैं चुंबकीय फ्लक्स, इसे कहा जाता है। और चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? तो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, या इसको हम टेस्ला भी कह सकते हैं। तो ये इसका मात्रक होता है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, एक बल्ब जो है 100 वाट 200 वोल्ट की एक 160 वोल्ट तक के साथ जोड़ा गया है, तो इसमें शक्ति ह्रास कितना होगा? तो इसके लिए हमें इसमें शक्ति ह्रास का सूत्र लगाना पड़ेगा और शक्ति ह्रास के माध्यम से इसको सोल्व करना पड़ेगा। थोड़ी सी यहाँ ब्लैंक जगह नहीं होगी तो इसलिए थोड़ा मुश्किल होगी आपको समझने में। तो मैं सीधे इसके उत्तर को टिक कर देता हूँ। तो यहाँ उसका उत्तर रहेगा हमारा ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा 64 वाट, जो रहेगा चौंसठ वाट। तो ये इसमें शक्ति ह्रास रहेगा। चलिए अगला है, एक किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? तो एक किलोवाट घंटा जो होता है ये शक्ति का मात्रक होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन सेकंड जो है ये हमारा सही उत्तर है। और एक किलोवाट घंटा में कितने वाट होते हैं? तो इसमें एक हज़ार वाट होते हैं। ये भी आप ध्यान रखें, एक किलोवाट घंटा मतलब एक हज़ार वाट। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, यदि प्रत्यावर्ती धारा का शिखर विद्युत वाहक बल ई ज़ीरो है तो वर्ग माध्यमूल विद्युत वाहक बल होगा। तो यहाँ पर वो बल कितना होगा? तो यहाँ पर हमारा इसका उत्तर रहेगा ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा E zero upon root two. तो इसे हम ऐसा लिख सकते हैं ई ज़ीरो और इसके बटे में है ये रूट टू।
चलिए ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर सही उत्तर है। अगला हमारा प्रश्न है, अपमार्जक जटिल लवण होते हैं। तो अपमार्जक किसके जटिल लवण होते हैं? तो फर्स्ट सोडियम का, कैल्शियम का, कार्बन का, मैग्नीशियम का यहाँ उत्तर रहेगा। ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा सोडियम का जटिल लवण है, क्योंकि अपमार्जक सोडियम और पोटेशियम दो चीज़ें होती हैं, आप दोनों को ध्यान रखें। हो सकता है यहाँ पर पोटेशियम दे दे तो फिर यहाँ कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है। तो सोडियम एवं पोटेशियम के उच्च वशीय अम्लों के सल्फेट एवं सल्फोनेट्स होते हैं। तो यहाँ पर हमें पोटेशियम दिया नहीं है, इसलिए हमें उत्तर यहाँ पर सोडियम को चयन करना है। तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर सही उत्तर है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, टेक्स्ट एवं तस्वीरों को भेजने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ फर्स्ट है टेलीप्रिंटर, सेकंड है टेलेक्स, थर्ड है फैक्स, फोर्थ इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ हमारा उत्तर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन थर्ड फैक्स, क्योंकि फैक्स के माध्यम से हम टेक्स्ट को और तस्वीरों को भेजने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब आगे बात करते हैं। अब ये वर्तमान समय की बात नहीं हो रही है, क्योंकि वर्तमान में हम मेल के माध्यम से भेज सकते हैं, इंटरनेट, व्हाट्सएप वगैरह, फेसबुक इनके माध्यम से भेज सकते हैं। तो यहाँ पर हमें इनके माध्यम से देखना है, यंत्र उपकरणों के माध्यम से। चलिए अगला है, धातुओं की वेल्डिंग के लिए निम्न में से किन गैसों के मिश्रण का उपयोग किया जाता है? तो धातुओं की वेल्डिंग के लिए निम्न में से किन गैसों का मिश्रण का उपयोग किया जाता है? फर्स्ट है ऑक्सीजन हाइड्रोजन का, सेकंड है ऑक्सीजन डाइऑक्साइड का, थर्ड है ऑक्सीजन मैथेन का, फोर्थ है ऑक्सीजन और एसिटिलीन का। तो यहाँ हमारा उत्तर जो रहेगा वो रहेगा ऑक्सीजन और एसिटिलीन का मिश्रण जो होता है ये वेल्डिंग गैस के रूप में उपयोग किया जाता है इनका मिश्रण। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न अगला हमारा है, टंगस्टन तत्व का संकेत अक्षर है। तो टंगस्टन का कौन सा यहाँ पर संकेत अक्षर रहेगा? तो ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये हमारा सही उत्तर है, इसको हम टंगस्टन से इस तत्व का संकेत अक्षर है। चलिए यहाँ पर दूसरे की बात करते हैं, टी आई किसका संकेत अक्षर है? तो टी आई जो है थैलियम का है। इसी प्रकार से टी एम जो है ये थुलियम का है और टी ई यहाँ पर टेरोलियम का है। तो ये टेरोलियम है, ये थुलियम है और ये थैलियम है, थीलियम है। तो इस प्रकार से हमें इनको ध्यान रखना है। और यहाँ पर फर्स्ट जो है हमारा टंगस्टन है। चलिए अगला है, विश्व उष्णता के लिए जिम्मेदार गैस है। तो यहाँ ऑप्शन सेकंड जो रहेगा सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है, विश्व उष्णता जिसे ग्रीन हाउस गैस के नाम से भी जाना जाता है, ये यहाँ पर मुख्य रूप से जिम्मेदार रहेगी। अब आप इससे कंफ्यूज ना होइएगा, एन ओ टू नहीं होती है, एन टू ओ ज़रूर होती है, नाइट्रस ऑक्साइड। ये लिखा होता तो ये भी जिम्मेदार हो जाती, परंतु यहाँ पर एन ओ टू लिखा है, एन टू ओ नहीं लिखा है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, नाभिक का परमाणु क्रमांक बराबर होता है। तो नाभिक का परमाणु क्रमांक किसके बराबर होता है? तो आपको पता ही है कि नाभिक के अंदर प्रोटॉनों की संख्या होती है और प्रोटॉनों की संख्या जितनी होती है वही नाभिक का परमाणु क्रमांक होता है। तो ऑप्शन थर्ड जो रहेगा प्रोटॉनों की संख्या, ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर है।
चलिए अगला प्रश्न है, प्रयोगशाला में अम्ल से जलने पर अधिक पानी से धोना चाहिए। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए अम्ल से जल चुके हैं कोई भी प्रयोगशाला के अंदर तो जलने पर अधिक पानी से धोना चाहिए तथा वैसलीन लगाने से पूर्व निम्न में से कौन सा प्राथमिक उपचार करना चाहिए। अब यहाँ पर अम्ल से जला हुआ है तो उसके लिए हमें क्या करना है कि फर्स्ट विकल्प को देखिए, सोडियम बाइकार्बोनेट घोल जो कि एक क्षारीय घोल होता है से एवं पुनः पानी से धोना चाहिए, क्योंकि अम्ल और क्षार जो होते हैं वो एक दूसरे को उदासीन कर देते हैं। तो अम्ल से जलन जो हुई है तो उसको क्षार उदासीन कर देगा और फिर हम उसको पानी से धो लेंगे और फिर हम वैसलीन वगैरह उस पर लगा सकते हैं। ऑप्शन फर्स्ट हमारा यहाँ पर सही उत्तर है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, वह स्थान जो छोटे छोटे दीमक, मक्खी, केचुए आदि उनके स्वभाव के अनुसार पाले जाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो देखिए फर्स्ट है जल जीव जल जीवशाला, सेकंड है संग्रहालय, थर्ड है टेरेरियम और फोर्थ है वन। तो यहाँ पर उत्तर जो रहेगा ये टेरेरियम रहेगा। देखिए टेरेरियम के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। ये क्या होता है कि छोटा सा एक ग्लास कंटेनर होता है और उस ग्लास कंटेनर के अंदर हम छोटा सा एक लघु उद्यान बना सकते हैं जिसके अंदर हम विविध प्रकार के पौधे, जीवों आदि को हम उसके अंदर पाल सकते हैं और अपने घर में ही उसको हम रख सकते हैं। तो इस प्रकार से टेरेरियम जो होता है वो एक छोटा सा ग्लास कंटेनर के अंदर ऐसा माध्यम बनाया जाता है जो बिल्कुल एक छोटे से उद्यान का रूप होता है और उसके अंदर हम पौधे भी लगा सकते हैं जिस प्रकार के लगाना चाहें, कुछ जीवों को भी हम उसके अंदर रख सकते हैं। तो उस हिसाब से ये प्रश्न जो है दीमक, मक्खी और केचुए आदि को उनके स्वभाव के अनुसार पाले जाने के ऊपर से दिया है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर चार कथन दिए हैं, कौन सा कथन नहीं है? शिक्षा कार्यक्रम में उद्देश्य, दिशा निर्देशन का कार्य करते हैं और सेकेंड यहाँ विद्यालय केवल विद्यालय कार्यक्रम द्वारा उद्देश्य प्राप्त नहीं कर सकते हैं। थर्ड है प्राप्त उद्देश्य विद्यालय कार्यक्रम द्वारा प्राप्त किए जाते हैं और फोर्थ यहाँ पर उद्देश्य और प्राप्त उद्देश्य समान है, तो फोर्थ ही यहाँ पर सही नहीं है क्योंकि उद्देश्य और प्राप्त उद्देश्य समान नहीं होते हैं। तो ये थे आज के हमारे विज्ञान से संबंधित तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को subscribe करना ना भूलें और comments करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो आपको अच्छा लगा हो तो हम आपके लिए और भी इस टाइप के प्रश्न लेकर आएंगे और वीडियो पसंद नहीं आया तो कोई बात नहीं है। तो आप चैनल पर इतने समय तक बने रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं जल्द ही एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ और comments करके बताइएगा कि आप अगला वीडियो कौन से सब्जेक्ट पर चाहते हैं। Thank you so much.